Assalamu alaikum everyone, welcome back to my channel and to my new video, I hope you all are doing good So let's start today's video, और आज है 8th day of Ramadan और यहाँ पर हम सब अल्मुस्ट कर चुके हैं सहरी तो सहरी में अम्मी ने बनाया था पराठा और मुझे बिल्कुल भी मननी करता है आजकल सहरी खाने का तो यहाँ पर मुझे लास्ट में आदा है कि मैं क्यों अपने लस्सी बना लूँ वैसे भी दही मैंने खाने का सोचाई था So I made लस्सी for myself और बहुती यम था तो मैंने डिसाइड किया कि अब मैं रोज हर सहरी में लस्सी ही पीने वाली हूँ and nothing else So yeah, यहाँ पर मैंने पानी भी पी लिया and थोड़े बहुत बरतन थे जब ममा ने लगा लिया और फिर ममा ने बोला कि यह जो gas cleaning का काम है वो इतने टाइम ही मतलब सहरी के वक्त ही कर लेते हैं वरना क्योंकि मैं सुबा में काफी जादा लेट उटती हूँ सुबा क्या मतलब it almost becomes an afternoon तो इस वज़े से और फिर सुबा सुबा उटके बिल्कुल मन नहीं करता है तो मैंने सुच आहां बिल्कुल बहुत अचा इडिया ही है तो मैंने बस cleaning कर ली kitchen kitchen की और उसके बाद fresh की अवजू किया and as usual अब Quran पढ़ेंगे and after that फजर की नमास पढ़ेंगे just look at him अभी दो मिनट पहले मस्ती कर रहे था यहां पर आके और अभी सूने भी लग रहे है Milo जाग रहे हैं नौटंगी है so after नमाज और कुरान I came into my room to sleep और यहां पर very unusual Milo मेरे बेड पर था याता नहीं है वैसे मेरे बेड पर सब के बेड पर जाएगा बस मेरे ही बेड पर ने आता है तो यहां पर आया मुझे लगा सोने के ले आया है मगर थोड़े देर के बाद इसने अपना सली रूप दिखा दिया just look at him बद तमीज तो खेर यहां पर यह जब यह भाग कर चला गया तो हूं मैं सोने चली गई और मैं आज फिर से काफी ज़ादा देर से उठी हूँ मतलब it was almost around 12 तो मैंने curtains खोले and then I'm gonna make my bed first और फिर बाकी के काम करेंगे okay so I made my bed और दूसरों के बाकी होगे room के भी मैंने bedsheets आई किये and then यहां पर कुछ सूखे कपड़े रखे हुए थे so I folded them मतलब थोड़े फोल्ड किये मैंने आदे छोड़कर मैं ऐसे भाग गई थी उसके बाद I'm gonna collect these water bottles and keep it in kitchen on kitchen counter और फिर बाद में ऐसे fill up भी करना है so after filling up these water bottles I'm gonna take shower तो मैं जल्दी से बाटरोब से अपने कपड़े निकालूंगी and बस शार लेना सके बाद अपने कपड़े फोल्ड करके रखे वे थे तो उन सबको भी वाटरोब में सेट करूंगी अच्छे से प्यार से and उसके बाद मैंने शार लिया and यहाँ पर मैं आ गई अपने hair brush करने के लिए after that moisturizer और लगाना है and वजू तो मैं करके ही निकलती हूं washroom से so बस अब उसके बाद जाएंगे सीधा कुरान पढ़ने के लिए so here it was time around 1 o'clock मतलब क्योंकि मैं उठी ही काफी देर से थी तो मुझे काफी साथ देर हो गई इस वज़े से मैंने फिर कुरान भी काफी देर तक मतलब कुरान पढ़ते हैं मुझे काफी साथ लेड भी हो गया था मतलब it was around 1.45 जब मैंने जोहर की नमाज पढ़ी आज तो इत वस क्वाइट लेड बर ठीकल हमदुल्ला I managed to complete two paras और बाकी का जो है मैं इंशाला मंगरीब के बाद पढ़ूंगी तो यहां पर हम आज अफ्तार में बनाएंगे चिकन कांडी जो कांडी गूश होता है ना वो तो उसके लिए जो marinaisun की उसकी प्रेफ हम अभी कर लेंगे तो इसकी दो बार marinaisun की जाती है तो जो first marinaisun है वो अभी हम करने लग रहे है अब हमी ने bonless chicken ले लिया है उसको छोटी-छोटी पीसस में कट करकर उसमे एड़ करेंगे salt and lemon juice तो बस उसको इसी तरीके से marinate होने के लिए छोड़ देना है for at least 10 to 15 minutes तो मैंने सुचा जब तक वो marinate हो रहा है तब तक मैं थोड़े देर के लिए और Quran यहाँ पर recite कर लेती हूँ तो इसमें बाकी के जो मसाले हैं वो आड़ करेंगे तो सबसे पहले इसमें चला जाएगा चिकन ने इसके जिनजर करनी का पेश्च जिनजरगा बेश्च पस्टारउय नहीं कि जैड़े कर दी पेश्ट पिसे चीचाफों हाफ तीपच कर सकते हालदी चिली फ्ले रोंट प्लेक कामाना यहाँ फैल 오히려 सब्स्टी में पर आपक तो यहाँ पर हमच बस प्रश है और थोड़ा सा food color भी आड़ किया तो बस इसको इसी तरीके से रख देंगे marinate होने के लिए शाम तक इसे हम फिर शाम को fry करेंगे so now it is 5 p.m. शाम को यहाँ पर मैंने साथ से पहले जो छोले है उनको boil करने के लिए रख दिया क्योंकि आज मैं बनाऊंगी छोले चना चाट या simply चना चाट कहते हैं या जो भी कहते हैं उसे तो बनाऊंगी तो मैंने छोले जो है उनको boil करने रख दिया है और यहाँ पर मैं फिर वुजू करूंगी जल्दी से और फिर उसके बाद असर की नमाज पढ़नी है तो नमाज पढ़ने के बाद मैं आ गई यहां पर जो मुंग दा लंबी ने सोक करके रखा था तो उनको भी मैंने मिकसी ग्रणडे में अच्छे से पीस लिया है उसके हम पकोड़े बनाएंगे यहां पर लॉकी है इनको पील ओफ करके मैंने इस तरीके से पतले-पतले स्लाइस में कट कर लिया है क्योंकि इसके भी हम पकोड़े बनाएंगे और इसके पकोड़े हम सब को बहुत ज्यादा पसंदे हम सब के फेवरेट हैं तो बस यहां पर मैंने ना मिंट और कोरियांडर की चटनी भी बना लिया है आई नो हमारे पास क्यूब्स रखे हुए हैं यहां चना चाट की प्रेप मैंने स्टार्ट कर दी है पैन में लिया है और इसमें थोड़ा सा जीरा डाला उसके बाद जो चोले जाएंगे इसमें चला जाएगा थोड़ा सा चिली फ्लेक्स जीरा पाउडर और धनिया पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते मैं बहुत थोड़ थोड़ा कॉंटी टीमे डाला था इनको मिक्स करनीके बाद मैंने इसमें डाला है चौप टमीटोग में तो यहां मिक्स करने के बाद मिंट और कर्यांडर की चटनी रखखे हुए कि दिन पहले बची हwouldी मैं ने वह डाला उसके बाद पास की चतन चावल कांटा थोड़ा ज्यादा लेना है तो बस इसको भी अभी फ्राइ करने के लिए और यहां पर साइड में मैंने जल्दी से हमारे लिए जूस भी बिना लिया था और अम्मी अब्बु के लिए रुफजा तो यहां पर अम्मा जो है वो मेरी चाइना ग्रास का पाकेट ह होता है वो लेकर आए थे तो बस मैं वो भी जल्दी से बना लूंगी और यहां पर चना चाटे उसमें मैंने बॉल और पटेटो जो है बॉल पटेटो उनको छोटे-चोटे पीसे में कट करके वो एड कर दिया था और लास्ट में सॉल्ट आड करना मैं भूल गई थी तो व बस ये फ्राइ करने के लिए रेडी है और साइड महापर जो मेरे लोगी के पकोड़े हैं वो भी मैं वन बाइ वन करके फ्राइक रएड करते जारी और लोगी के पकोड़े को फ्राइ करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है इसके लिए इसमिवें एफ यॉर मेकिंग अफ्तारी हो चुके कंप्लेटली रेडी और अब हम सब बेट कर दुआ करेंगे और अफ्तारी करेंगे and this was it for today's video, if you guys liked it, give it a thumbs up and please subscribe to my channel मिलते हैं, इंशाला कल के vlog में तब तक के लिए धीर सेरा ख्याल रखिये stay positive, keep smiling, stay healthy, bye bye, see ya